Hello everyone, welcome to my channel stock satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, मंडे को मार्केट कैसा जा सकता है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, एंड मंडे को intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। इस वीडियो में हम लोग डेली एनालिसिस के साथ साथ आने वाले वीक में एंड आने वाले मंथ में मार्केट कहाँ अप डाउन कर सकता है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, वो सारे चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। अनदर थिंग, आप सभी को एडवांस में नए साल का बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका इन्वेस्टमेंट जर्नी और ट्रेडिंग जर्नी और ज़्यादा स्मूथ हो जाए और हम लोग ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले निफ्टी देख लेते हैं मंथली टाइम फ्रेम में। अभी देखिए यहाँ पे आप गौर से थोड़ा एक चीज़ देखिए, जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि लास्ट जो हम लोगों का कैंडल बना था, जो इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा था, इसका ब्रेकआउट भी किया था, उस कैंडल के साइड में एक ऑलमोस्ट एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न हमको बनते हुए दिख रहा है। एग्जैक्टली बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न तो है नहीं, लेकिन आप कहीं ना कहीं आपको अगर आप ध्यान से देखें तो पिछला कैंडल का जो बॉडी है उस इस कैंडल के अंदर है और पिछला कैंडल का जो बॉडी के साथ साथ जो वीक है वो भी इस कैंडल के अंदर ही है। तो एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न यहाँ पे बन रहा है मंथली टाइम फ्रेम में। तो इसका मतलब है इसका इफेक्ट अगर एक दो महीना भी रहता है तो नीचे की साइड में एक फॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं जो आपको समझना पड़ेगा। लास्ट जो हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस किया था which was 18,100 से लेके 18,000 का लेवल हम लोगों के लिए 17,800 ये हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था मंथली टाइम फ्रेम में, ठीक है, जिसके ऊपर एक भी कैंडल क्लोज नहीं कर पा रहा था। अभी इस कैंडल का ब्रेकआउट हुआ है, लेकिन ये जो कैंडल है रेड कैंडल, इसके नीचे अभी तक नहीं आया जो हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, मतलब ये सपोर्ट के नीचे अभी तक ट्रेड नहीं किया है। अगर प्राइस 17,800 के नीचे ट्रेड करना शुरू करता है तब यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग आ सकता है। तो प्रोबेबिलिटी क्या है, थोड़ा यहाँ से नीचे आ सकता है क्योंकि यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग एक मंथ हुआ, थोड़ा बहुत नीचे आ सकता है। जब तक ये लो क्रॉस नहीं करता 17,800 का, तब तक हम लोग थोड़ा बहुत सेफ साइड में हैं। अगर यहाँ से थोड़ा बहुत नीचे आके फिर यहाँ से एक पुल बैक लेता है तब हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि मार्केट कहाँ पे जा सकता है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि मार्केट इधर से सपोर्ट लेके थोड़ा ऊपर जाए, लेकिन अगर नीचे की लेवल 17,800 ये सारा लेवल जहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा है उसके नीचे क्लोज कर देता है तो हम लोगों को एक एग्रेसिव बेरिश मार्केट आने वाले टाइम में देख सकते हैं। वीकली टाइम फ्रेम में अगर हम लोग जाएँ तो इसको हम लोग ध्यान से समझ सकते हैं। मैं सिंपली एक चीज़ यूज़ करता हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पे एक अच्छा खासा मोमेंटम हो चुका है, मार्केट नीचे आया, यहाँ पे एक नया स्विंग बनाया, फिर यहाँ से अपर साइड मोमेंटम किया, राइट। हम लोग सिंपली एक काम कर देंगे, यहाँ पे हम लोग एक फिबोनाची सेटअप यूज़ करेंगे। और ध्यान से आप एक चीज़ देखिए, जैसे ला यहाँ पे जो ये ग्रीन कैंडल बना था ना, जब यहाँ पे बैक टू बैक 3 वीक्स नीचे फॉल हुआ था, मैंने लास्ट जो अपने, जो अपने चैनल पे जो वीकली एनालिसिस का वीडियो डाला था, जब ये वाला कैंडल बना भी नहीं था उस टाइम में मैंने आप लोगों से बताया था मार्केट एक गोल्डन रेशियो के अंदर है, यहाँ से एक पुल बैक एक्सपेक्टेड है, यहाँ से एक पुल बैक आएगा। अगर मार्केट को नीचे भी कंटिन्यू करना है तब भी एक पुल बैक आना है, फ्रेश सेलिंग कंटिन्यूसली आना नहीं हो सकता, एक फ्रेश सेलिंग के लिए मार्केट में पुल बैक चाहिए, उसके बाद मार्केट में फ्रेश सेलिंग आ सकता है। पुल बैक लिए बिना, एक पॉज लिए बिना मार्केट नीचे नहीं जा सकता। आप चाहे तो पिछला मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं। अभी देखिए मार्केट क्या हुआ, एग्जैक्टली 50 परसेंट लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लिया which was eight seventeen thousand eight hundred जो मैंने मंथली टाइम फ्रेम में बता रहा था, क्योंकि ये हम लोगों के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अभी देखिए कंसर्न क्या है, कभी भी एक सेलिंग मार्केट है उसके बाद एक पुल बैक लेता है, फिर से एक सेलिंग मार्केट आता है। अब उस टाइम में हम लोग का डिसाइडिंग पॉइंट बनता है कि अगर ये लास्ट जो लो है उसके नीचे अगर मार्केट एक ट्रेड कर देता है, एक मार्केट क्लोज कर देता है वीकली टाइम फ्रेम में, तब यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसीलिए मैंने वीकली टाइम फ्रेम में आके ये चीज़ आपको समझा रहा हूँ। आप पिछला डेटा कोई भी उठा के देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे सेलिंग हुआ, मार्केट नीचे आया, फर्स्ट टाइम ऊपर गया, फिर से Gap Up खुला, एक सेलिंग आया मार्केट में, तो यहाँ पे देखिए कहीं ना कहीं एक डब्लू पैटर्न बना, उसके बाद ऊपर गया। देखिए ध्यान से देखिए, आपको ये समझ में आएगा। तो फर्स्ट टाइम पुल बैक लिया, फिर सेलिंग आया, उसका लो क्रॉस नहीं किया, इसी लेवल से 50 परसेंट के आसपास से सपोर्ट लेके फिर ऊपर गया। यहाँ पे भी प्रोबेबिलिटी सेम है, यहाँ पे अच्छा मोमेंटम किया, मार्केट नीचे आया, एक पुल बैक लिया, तो यहाँ से एक सेलिंग आया, मार्केट एक पुल बैक लिया, यहाँ से एक फिर से सेलिंग आ सकता है। जब तक ये लास्ट जो लो बना है, यहाँ पे जो मार्केट में एक बेस बना है, इस बेस को क्रॉस नहीं करता, इसके नीचे क्लोज नहीं करता, तब तक हम लोग सेफ साइड में है। अगर इन बिटवीन यहाँ से सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाता है, जहाँ से सेल हुआ होता है फिर से Gap Up खुल के सेल होता है या इसी लेवल पे खुल के सेल होता है, इसके ऊपर अगर ट्रेड करना शुरू करता है तो मार्केट यहाँ से फिर अपर साइड मोमेंटम कर सकता है, एक नया ऑल टाइम हाई की तरफ हम लोग जाते हुए देख सकते हैं। ऐसा मेरा प्रोबेबिलिटी है, एटलीस्ट 18,400, 18,600 ये सारा लेवल फिर से देख सकते हैं अगर मार्केट ऐसी तरीके से मूव करता है। लेकिन अगर प्राइस थोड़ा बहुत Gap Up खुल जाता है, उसके बाद फिर से सेलिंग होता है, एज एनी सर्कमस्टांसेस 17,800 के नीचे एक वीकली टाइम फ्रेम में कैंडल क्लोज कर देता है, तब यहाँ से एक फ्रेश सेलिंग हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। और निचली साइड में 17,600, 17,400, 200 ये सारा लेवल नीचे की साइड में हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है आने वाले टाइम में, अगर इसके नीचे मार्केट एक कैंडल क्लोज कर देता है। डेली टाइम फ्रेम में भी वही चीज़ है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। आज मार्केट में Gap Up खुला, स्लो एंड स्टडी मार्केट नीचे आया, लेकिन तीन बजे के टाइम में एक अच्छा खासा फॉल हम लोगों को देखने के लिए मिला। फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं, एग्जैक्टली मार्केट का सेंटीमेंट आज कैसा था, कैसा मोमेंटम था, मंडे के लिए हम लोग का क्या प्लानिंग रहेगा, उसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। देखिए लास्ट डे जो मैंने एनालिसिस आप लोगों से शेयर किया था उसमें मैंने एक ट्रेड लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया था। पहले इस ट्रेड लाइन को हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं ताकि हम लोग का एनालिसिस थोड़ा हम लोगों के लिए ईजी हो जाए और चार्ट समझने में हम लोगों के लिए ईजी रहे। अभी देखिए अच्छा खासा इस ट्रेड लाइन को मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, पहले भी आपको समझाया था, मल्टीपल टाइम इस लेवल से रिएक्शन ले चुका है, कहीं ना कहीं घूम के इस ट्रेड लाइन से सपोर्ट लेके फिर यहाँ से एक अपर साइड मोमेंटम कर सकता है, प्रोबेबिलिटी ये भी है, ठीक है, स्मॉलर टाइम फ्रेम में। अभी देखिए आज क्या हुआ, मॉर्निंग में Gap Up खुला, एक पर्टिकुलर चैनल के अंदर प्राइस ट्रेड कर रहा था मॉर्निंग से ही। उसके बाद तीन बजे के टाइम में एग्जैक्टली एक सिंगल कैंडल 115 पॉइंट्स का मोमेंटम किया। एक सिंगल कैंडल ने निफ्टी में एटलीस्ट 100 पॉइंट्स का मोमेंटम बहुत बड़ा मोमेंटम माना जाता है, आपको पता ही होगा। एक सिंगल लॉट में पाँच हज़ार रुपये का आपका प्रॉफिट हो जाएगा अगर एक हंड्रेड पॉइंट्स का मोमेंटम अगर आप कैप्चर कर लेते तो अच्छा खासा फॉल हुआ है। और ये फॉल अगर आप ऑप्शन डेटा जाके देखें, पुट राइटर्स अपना पोजीशन काटे नहीं है, मैक्सिमम टाइम केसेस में कॉल राइटर्स ने अच्छा खासा कॉल राइटिंग किया है यहाँ पे। तो अभी हम लोगों का व्यू क्या रहेगा, देखिए हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या था, कल भी मैंने डिस्कस किया था, व्हिच वाज 18,170। हम लोगों के लिए ये एक स्ट्रॉन्ग, ये वाला मैंने एक जोन बनाया था आप लोगों के लिए कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर प्राइस यहाँ से नीचे आता है तो ये सारा लेवल पे थोड़ा बहुत सपोर्ट ले सकते हैं। देखिए प्राइस झुका भी, उसके बाद इस लेवल का एम पैटर्न बना के इस लेवल का ब्रेकडाउन हुआ है। अभी नीचे की साइड में, ऊपर साइड में क्या क्या लेवल है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। देखिए नीचे हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 18,000 का लेवल, ठीक है, ये हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 18,000। अभी प्रोबेबिलिटी क्या है, प्लानिंग क्या रहेगा हम लोगों का, अगर मार्केट फ्लैट खुलता है 18,100 के आसपास कहीं पे खुलता है, ये जोन रहेगा वोलेटिलिटी एरिया, बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहेगा इस जोन के अंदर। देखिए जो लोगों ने यहाँ पे सेल किया, मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्लीन करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। सॉरी ये डिलीट हो गया मेरा, मैं इसको फिर से ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग हुआ 18,180 के आसपास, ठीक है, 18,180 के आसपास सेलिंग हुआ। तो 18,180 से लेके 18,200 ये रहेगा हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, ठीक है। 200 हम लोगों के लिए रहेगा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, 210 के लिए। अगर प्राइस Gap Up खुलता है, फिर से बता रहा हूँ, एट एनी सर्कमस्टेंसेस प्राइस अगर 18,160 के ऊपर खुल जाता है, 18,160 170 के ऊपर अगर खुल जाता है, Gap Up खुल जाता है, ऑलमोस्ट 60-70 पॉइंट Gap Up खुल जाता है, उसके ऊपर सस्टेन करता है। Gap Up खुलने के बाद ऐसा नहीं Gap Up खुलते ही सेलिंग आ गया फिर से तो काम नहीं करेगा। अगर Gap Up खुल के सस्टेन करता है, टाइम स्पेंड करने के बाद अगर 200 का लेवल ब्रेक करता है या डायरेक्टली 200 के ऊपर खुलता है और सस्टेन करता है, उसके बाद ऊपर मूव करना स्टार्ट करता है, तब हम लोगों को यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग आ सकता है, अच्छा मोमेंटम मिल सकता है, जो प्राइस को 18,250 देन 18,300 या 310 तक प्राइस को लेके जा सकता है, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ, 200 के पास अगर सस्टेन करके या तो ब्रेकआउट करे या डायरेक्टली 200 के ऊपर खुले और खुल के नीचे ना आए, ऊपर ही सस्टेन करता रहे, उसके बाद हम लोग इसको बाई कर सकते हैं ब्रेकआउट बेसिस में, कोई भी बुलिश कैंडल बेस के करके, जो 18,250 उसके बाद 18,300 310 तक जा सकता है। याद रखिएगा 18,320 will act as a strong resistance. आप जाके पिछला डेटा देख सकते हैं, 310 20 will be acting as a strong resistance. अगर 300 के पास से हम लोग एक सेलिंग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर यहाँ से सेलिंग नहीं आता है, फिर थोड़ा बहुत सेलिंग आके फिर भी यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है, उसके बाद 300 का ब्रेक करता है, फिर एक डायरेक्शनल मोमेंटम हमें अपर साइड में मिल सकता है, जो प्राइस को 440, 400 ये सारा लेवल तक लेके जा सकता है। लेकिन उसके लिए 300 का लेवल ब्रेक होना जरूरी है। तो कल अगर प्राइस फ्लैट खुलता है, उसके बाद ऊपर जाता है, जब तक 200 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा या 200 के लेवल के पास अगर टाइम स्पेंड करके ब्रेक नहीं करेगा, तब तक हम लोग बाइंग का सिनेरियो नहीं करेंगे। मतलब 200 का लेवल ब्रेक होना चाहिए, ऊपर खोल के सस्टेन करना चाहिए, तभी हम लोग बाइंग करेंगे। अभी अगर हमें सेलिंग करना है 18,000 के नीचे जब तक नहीं जाएगा तब तक हम लोग एग्रेसिव सेलिंग नहीं कर सकते। हाँ, अगर प्राइस फिर से ऊपर आता है, यहाँ पे कोई भी एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल या सॉरी यहाँ पे कोई भी शूटिंग स्टार कैंडल मिलता है उसका ब्रेकडाउन करता है, फाइव एम ए वगैरह आपको मिलता है Gap Up खुलने के बाद, आप थोड़ा बहुत यहाँ पे सेलिंग कर सकते हो। एग्रेसिव नहीं, क्वांटिटी को कंट्रोल रखिएगा। एग्रेसिव सेलिंग आपको 18,000 के नीचे ही करना है। मैं आपको लेवल बता रहा हूँ, 18,000 से लेके 17,990 के नीचे अगर प्राइस निकलता है, यहाँ पे आके टाइम स्पेंड करता है, बहुत देर टाइम स्पेंड करता है, रुकता है प्राइस, उसके बाद ब्रेकडाउन करता है, तभी हम लोग सेलिंग कर सकते हैं। या तो 18,000 के नीचे प्राइस खुले और खुलने के बाद यहाँ पे बाइंग ना आए, खुलने के बाद ही यहाँ पे प्राइस घूमता रहे, उसके बाद प्राइस नीचे आ जाए, तभी हम लोग यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं। दोनों ही केसेस में हमको रुकना पड़ेगा। अगर मार्केट नहीं रुक रहा, ऊपर से डायरेक्टली नीचे आके 18,000 को ब्रेक कर रहा है, तब यहाँ पे एट एनी सर्कमस्टांसेस 18 मान लीजिएगा, कभी भी यहाँ से रिवर्सल आ सकता है, बेकार में आपका स्टॉप लॉस चला जाएगा। ठीक है, चलिए अभी bank nifty देख लेते हैं। मंथली टाइम फ्रेम में compare to Nifty, bank Nifty थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग अपर साइड में होल्ड कर रहा है, आप देख ही सकते हैं। लास्ट जो हम लोग का स्विंग से फॉल हुआ था उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट स्विंग बनाया था, जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट किया, उसके बाद जब प्राइस नीचे आया, एग्जैक्टली जो हम लोगों के लिए रेजिस्टेंस था उसी लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लेके अपर साइड में एक कैंडल क्लोज किया है। अभी bank nifty तो अपर साइड में होल्ड तो कर रहा है, लेकिन एक कंफ्यूजिंग स्टेट में है। देखिए अगर ये जो कैंडल बना है लास्ट मंथ का, जो कैंडल बना इस मंथ का, यहाँ पे ये वाला कैंडल अगर थोड़ा ऊपर साइड में क्लोज कर देता और ऐसा टाइप का कैंडल बनता तो क्या होता, लास्ट जो कैंडल है उसके हाई पे ये कैंडल क्लोज करा, फिर यहाँ से अपर साइड में मोमेंटम होने का चांसेस ज़्यादा था, 90% केसेस में ऊपर ही मोमेंटम करता, कंफर्म हो जाता। लेकिन अभी जिस स्टेज में इसने क्लोज दिया है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मार्केट यहाँ पे बन सकता है, जो मैंने निफ्टी में बारे में भी बताया। अभी देखिए मार्केट में ऑलरेडी एक सेलिंग हो चुका है, यहाँ से अगर मार्केट को बहुत ही एग्रेसिव नीचे आना है तो जब तक ये जो लेवल है जहाँ से ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर गया था, ये टेस्ट हुआ यहाँ पे, इसके नीचे प्राइस जब तक ट्रेड शुरू ट्रेड शुरू नहीं करता, मतलब 42,000 के नीचे प्राइस जब तक नहीं निकलता, एग्रेसिव सेलिंग मार्केट में नहीं आएगा। हाँ, थोड़ा बहुत सेलिंग आ सकता है, वो मैं वीकली टाइम फ्रेम में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। लेकिन अगर मार्केट में प्रॉपर बाइंग आना है तो ये जो इसका हाई है, इसके हाई के ऊपर प्रॉपर एग्रेसिव बाइंग होगा, इसका जो लो है इसके लो के नीचे एग्रेसिव सेलिंग होगा, इस बिटवीन थोड़ा बहुत मार्केट वॉलेटिलिटी रह सकता है। उसके पीछे क्या लॉजिक है, क्योंकि bank nifty थोड़ा अपर साइड में स्ट्रॉन्ग होल्ड कर रहा है और निफ्टी थोड़ा सा वीक दिख रहा है, वो मैंने आप लोगों से शेयर कर चुका हूँ। वीकली टाइम फ्रेम में मैं आप लोगों से अच्छे से ये चीज़ समझा पाऊंगा। देखिए जैसे निफ्टी में हम लोगों ने लास्ट स्विंग से हम लोगों ने फिबोनाची यूज़ किया, यहाँ पे भी हम लोग सेम करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी में क्या हुआ था, 50% लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लिया था। यहाँ पे लास्ट स्विंग यहाँ पे बना था, ये जो हम लोग का रेजिस्टेंस पॉइंट है इसको अगर हम लोग कनेक्ट कर देंगे, आ, इसको अगर हम लोग कनेक्ट कर देंगे, आप देख सकते हैं एग्जैक्टली 60% का लेवल है और मार्केट 60% के नीचे आया नहीं, 50% लेवल से सपोर्ट ही नहीं लिया, एग्जैक्टली 60% पे पास आया। यहाँ से मार्केट में अपर साइड में मोमेंटम किया है। अभी जैसे निफ्टी में हम लोगों ने देखा कि कोई भी एक सेलिंग आता है, फ्रेश सेलिंग, उसके बाद जब फर्स्ट बाइंग आता है, फर्स्ट बाइंग पे मार्केट ऊपर मूव नहीं करता, उसके बाद फिर से एक सेलिंग आता है, उसके बाद अगर वो वाला सेलिंग का लो पिछला लो को ब्रेक नहीं करता है, इसके बाद यहाँ से फिर अपर साइड मोमेंटम करता है, ऐसे ही डब्ल्यू पैटर्न बनता है। यहाँ पे भी सेम चीज़ है, यहाँ से मोमेंटम किया, मार्केट नीचे अच्छा खासा मोमेंटम किया। अभी क्यों कंफ्यूजिंग चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे आप ध्यान से चीज़ को समझिए। मैं जितना हो सके चीज़ों को सिंपल रखने का कोशिश कर रहा हूँ। मार्केट नीचे आया, यहाँ से अपर साइड मोमेंटम किया, इस हाई को अभी तक क्रॉस नहीं किया है, तो यहाँ पे मार्केट ऊपर है।
अभी यहाँ से अगर मार्केट को ऊपर भी जाना है या नीचे भी जाना है, कोई भी जगह में जाना है, तब भी मार्केट में एक सेलिंग होना मैंडेटरी है। मार्केट में एक सेलिंग आएगा, उसके बाद ये बिटवीन जोन में मार्केट एक डिसाइडिंग पॉइंट बन जाएगा कि मार्केट कहाँ पे जाना चाहता है। यहाँ पे ऑलरेडी एक बेस बना चुका है। अगर एट एनी सर्कमस्टेंसेस मार्केट यहाँ से नीचे आके मार्केट यहाँ से नीचे आके इसके नीचे कैंडल क्लोज कर देता है, तब हम लोग यहाँ से एग्रेसिव थोड़ा बहुत सेलिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग के लिए सपोर्ट रहेगा forty thousand seven eighty to seven hundred का, उसके नीचे थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का सपोर्ट रहेगा, ये नीचे की साइड मोमेंटम कर सकता है। लेकिन अगर प्राइस इतना नीचे आता ही नहीं, अगर इसी लेवल के पास से मार्केट सपोर्ट ले लेता है, मतलब प्राइस ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर इसी लेवल के पास से एक सपोर्ट लेके प्राइस ऊपर साइड मोमेंटम किया, लास्ट जो हम लोगों का फॉल हुआ था उसके ऊपर निकलना स्टार्ट करता है, फिर bank nifty एक नए हाई की तरफ जा सकता है। तो दोनों केसेस में मार्केट में ये जो फॉल है ये फॉल होना मैंडेटरी है। तो आने वाले वीक ये एक दो वीक में मार्केट में थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर रह सकता है, उसके बाद डिसाइडिंग पॉइंट बन जाएगा कि मार्केट को जाना किधर है। अगर ऊपर जाना है तो ये जो लास्ट स्विंग का जो फॉल हुआ था उसके ऊपर निकलना स्टार्ट कर देगा मार्केट, वो टाइम वेस्ट नहीं करेगा। अगर मार्केट को नीचे जाना है तो ये जो स्विंग है इसके नीचे मार्केट एक कैंडल क्लोज करेगा, तभी मार्केट नीचे की साइड में फॉल होने का चांसेस है, तभी थोड़ा बहुत डीपर लेवल हम लोग को आने वाले टाइम में दिख सकता है। एनीवे डेली टाइम फ्रेम में उतना बढ़ताने लायक कुछ है नहीं। मार्केट आज थोड़ा बहुत Gap Up खुला, उसके बाद थोड़ा बहुत सेलिंग आया। Compare to Nifty, bank Nifty क्यों स्ट्रॉन्ग होल्ड कर रहा है उसके क्या रीजन है वो भी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको क्या लॉजिक है। अभी देख सकते हैं निफ्टी में हम लोगों ने क्या देखा, एक मॉर्निंग से एक चैनल पैटर्न बना हुआ था, फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम लोगों ने देखा। bank nifty में देखिए ये चैनल मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, लेकिन कहीं ना कहीं आप देख सकते हो चैनल का ब्रेकडाउन हुआ ही नहीं bank nifty में। निफ्टी में चैनल के नीचे बहुत अच्छा खासा नीचे की साइड में गया था और नीचे की साइड में क्लोजिंग करते, लेकिन bank nifty नीचे क्लोजिंग नहीं किया। एंड ऑफ द डे 43,000 के ऊपर ही bank nifty ने क्लोज किया है। अभी हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए आज का जो लो लगा है वो है forty two thousand nine hundred to forty thousand eight hundred के आसपास। तो हम यहाँ से ही हम लोगों का अच्छा खासा अपर साइड मोमेंटम किया था। तो हम लोग पहले क्या करेंगे, इस लो को मार्क कर देंगे। हम लोग के लिए क्या लेवल रहेगा forty two thousand eight fifty. अगर 850 के नीचे कैंडल आज का डे का लो के नीचे अगर कैंडल क्लोज कर देता है, कल थोड़ा बहुत फ्लैट खुलता है या गैप डाउन खोल के इसके नीचे निकलता है, हम लोग थोड़ा बहुत सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं जो प्राइस को 42,700 तक लेके जा सकता है। अगर 42,700 will act as stock support, क्योंकि previously it was acting as a good resistance, इसका ब्रेकआउट होने के बाद ही प्राइस ऊपर साइड में मोमेंटम किया। तो अगर यहाँ पे आके टाइम स्पेंड करके फिर नीचे की साइड में ब्रेकडाउन करता है, फिर 42,550 का लेवल दिखा सकता है। 42,550 से लेके 42,400 will act as a good support. Previously भी मैं मल्टीपल टाइम आप लोगों से कह चुका हूँ कि ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट की तरह काम करेगा। यहाँ से आके एक अच्छा पुल बैक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अगर यहाँ के आने के बाद पुल बैक लेने के बाद फिर यहाँ पे आता है, मल्टीपल टाइम ये लेवल टेस्ट हो चुका है, यहाँ पे आके टाइम स्पेंड कर लेने लगता है, फिर इस लेवल का थोड़ा बहुत वीक हो जाएगा, फिर इसके नीचे अगर निकलता है एक डायरेक्शनल मोमेंटम नीचे की साइड में मिल सकता है, जो प्राइस को फिर 42,220 की तरफ लेके जा सकता है नीचे की साइड में। ठीक है, अभी हम लोगों को बाई कब करना है अपर साइड में, जहां से सेलिंग हुआ 43,200 के ऊपर। ठीक है, 43,200 के ऊपर। अगर प्राइस थोड़ा बहुत Gap Up खुलता है 43,100 इसी लेवल के आसपास और खुलने के बाद 43,200 के ऊपर क्लोजिंग करता है या यहाँ पे आके थोड़ा टाइम स्पेंड करने के बाद, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ से सेलिंग हुआ फिर ऊपर जाएगा, एक डबल डबल टॉप सिनेरियो बनेगा, फिर कुछ लोग सेल करेंगे। तो यहाँ पे अगर अगर प्राइस रुक जाता है कुछ देर, उसके बाद 43,200 के ऊपर निकलता है तो एक शॉर्ट कवरिंग आ सकता है। हम लोग थोड़ा बहुत एग्रेसिव बाइंग कर सकते हैं अपर साइड में, जो प्राइस को 43,300 देन 400 ये सारा लेवल तक अपर साइड में लेके जा सकता है। और 500 तक हम लोग मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन इतना ऊपर तक जाएगा नहीं। मेरा मेरा सुझाव यही रहेगा आप सभी के लिए 400 के पास आने से थोड़ा बहुत पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा या 50 परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्राइस एक्शन कैसे बन रहा है। अगर यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से सेलिंग आया, फिर यहाँ पे ऊपर जाएगा, फिर यहाँ पे फर्स्ट टाइम जाएगा, तो यहाँ पे कोई भी शूटिंग स्टार कैंडल बना तो फुल प्रॉफिट बुक कर लीजिए, फिर यहाँ से थोड़ा बहुत सेलिंग आ सकता है। अगर यहाँ पे सेलिंग, यहाँ पे कोई भी टाइम स्पेंड करता है उसके बाद निकाल देता है तो अपर साइड में याद रखिएगा डायरेक्टली 500 लेवल या 450 का लेवल ब्रेक होने से एग्रेसिव बाइंग मत कीजिएगा, क्योंकि अपर साइड में 600 का हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहाँ से अच्छा खासा प्राइस फॉल हुआ था। तो 600 से लेके 500 का हम लोगों के लिए एक 100 पॉइंट का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। जब तक ये रेजिस्टेंस पॉइंट फिर नहीं निकालेगा हम लोग फिर एग्रेसिव बाइंग नहीं करेंगे। यहाँ पे आके कैसे प्राइस एक्शन ट्रीट करता है उस हिसाब से हम लोग का डिसाइडिंग पॉइंट बनेगा। अगर 600 पॉइंट निकाल देता है उसके बाद एक डायरेक्टली अपर साइड में हम लोगों को मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले टाइम में, ठीक है। तो मार्केट डजेंट मैटर कोई भी साइड में भी खुले, अगर Gap Up खुले गैप डाउन खुले, हम लोगों का लेवल्स हम लोगों को पता है, उस हिसाब से हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। अगर बहुत बड़ा Gap Up या गैप डाउन खुल गया तो वेट कीजिएगा, प्राइस एक्शन कैसे बन रहा है उस हिसाब से देखिए कौन सा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, हम हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उस सपोर्ट के पास आके अगर सपोर्ट लेता है या रेजिस्टेंस के पास रेजिस्टेंस लेके नीचे आता है, हम लोग उस हिसाब से ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। चलिए मंडे के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है अदानी पोर्ट। यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग दोनों साइड में एंट्री बन रहा है। 830 के ऊपर अगर निकलता है तो ब्रेकआउट कैंडल के नीचे बफर लगे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। 838.50 का फर्स्ट टारगेट, 847.50 का सेकंड टारगेट रहेगा। अगर सेलिंग करना है 815 के नीचे ब्रेकडाउन बेसिस पे हम लोग सेल कर सकते हैं, उसके ऊपर स्टॉप लॉस डाल के 809 तक का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए आई एक अच्छा फ्लैग एंड पोल पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। अगर ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट होता है अपर साइड में हम लोग बाई कर सकते हैं। 142 का फर्स्ट टारगेट, 143 का सेकंड टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के नीचे बफर रहेगा, स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। रिलायंस भी एक अच्छा लेवल पे दिख रहा है। डेली टाइम फ्रेम में एक बहुत ही अच्छा रिजेक्शन कैंडल फॉर्म है। अगर डे के लो के नीचे ट्रेड करना शुरू कर देता है या निकलता है हम लोग इसको सेल कर सकते हैं 2540 के नीचे 2527 तक का टारगेट रहेगा। ब्रेकडाउन कैंडल के ऊपर स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए टाटा केमिकल। एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल यहाँ पे फॉर्म हुआ है। अपर साइड डाउन साइड दोनों साइड में एंट्री बन सकता है। अगर अपर साइड में 242 के ऊपर या तो ये ट्रेड लाइन के ऊपर निकलता है तो हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 247 तक का टारगेट रहेगा। डाउन साइड में या अगर ट्रेड लाइन का जहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका है इसका अगर ब्रेकडाउन करता है तो हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। नाइन तक का हम लोगों का टारगेट रहेगा नीचे की साइड में। लास्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए एनटीपीसी, एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर प्राइस अभी ट्रेड कर रहा है। अगर रेंज का अपर साइड में डाउन साइड में कोई भी साइड में ब्रेकआउट होता है हम लोग एंट्री ले सकते हैं। अगर अपर साइड में ब्रेकआउट होता है 167 के ऊपर निकलता है 167.80 तक का टारगेट रहेगा। अगर डाउन साइड में ब्रेकडाउन करता है तो 166 के नीचे 165.10 तक का टारगेट रहेगा। स्टॉप लॉस आप ब्रेकडाउन कैंडल या ब्रेकआउट कैंडल के नीचे और ऊपर रख के बाइंग या सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।